हलो मकर राशी स्वागत है आप सभी का मेरे चाइनल पर और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि मैं हमेशा कहते हूं कि एक जनरल रिडिंग है जोरी नहीं कि सारे मैसेज़े आपके साथ रेजोनेट हो जो मैसेज आपको लगता है आपके लिए है सिर्फ उसी को लीजिए बाकी को जाने दीजिए तो कुछ सेकंड के लिए अपनी आखे बंद करें और अपने पार्टने को आपको आपके लिए क्या है आपकी फेलिंग्स आपके लिए च्वार तक आपके पार्टनर के फिलिंग्स आपके लिए क्या होगी फिर्स्टू 15 फैब तक आपके पार्टनर के फिलिंग्स आपके लिए क्या होगी और आपके फिलिंग्स आपके पार्टनर के लिए क्या होगी फिर्स्टू 15 फैब तक ठीक है देखते हैं अभी की फिलिंग्स क्या है आपके पार्टनर की और आपकी एक दूसरे के लिए कहीं न कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर है यहाँ पर उन्हें थोड़ा सा डर है आपको लेकर कि कहीं वो आपको खोव न दे मकराशी अभी की सिचुईशन में वो सिर्फ और सिर्फ भगवण से यही मैनि फेस्ट कर रहे हैं कि कुछ भी हो जाए मुझे इस रिश्ते में civilization मिल जाए मुझे इस रिश्ते में commitment मिल जाए एक future का रिश्ता मुझे इस रिश्ते में नजर आ जाए तो वो पूरी कोशिश कर रहे हैं वो आपको मना भी रहे होंगे वो आपको हो सकता है उन्होंने आपको प्रपोस किया हो और वो दिल से चाहते हैं कि आप उनसे पूरी तरह से कमिट्मेंट में आ जाएं बट आपकी जो मैं देख रही हूँ एनरजी वो थोड़ी सी confused वाली है आप थोड़ा समझ नहीं पार हो कि या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए सही guidance आपको नहीं दिख रही है, future को लेकर भी आप थोड़ा सा डर में हो कि कहीं ये रिश्टा चलेगा कि नहीं चलेगा, कहीं न कहीं आपको डर सता रहा है किसी चीज़ का और आप अभी कोई action लेने के mood में नहीं है, नहीं कुछ कहने के mood में हैं कि आप चाहते क्या हो, आप आपने अभी जो इस्तितिय है उसको पूरी तरह से होल्ड करके रखी विए कि भाई अभी कुछ पता नहीं है अभी मुझे टाइम चाहिए अभी मुझे सोचने दो लेकिन कई न कई में मन में बहुत ओवर्थिंकिंग चल रही है मन में बहुत ज़्यादा सवाल चल रहा होगे आगे कैसे बढ़ेंगे कैसे क्या होगा ठीक है नेक्स्ट हम देखते हैं फस्टू 15 फैप तक कैसा रहने वाला है कि कि वाकिंग अवे कर रहे हूँ आप क्यूं चले देखते हैं कि मकराशी में यहां पर देख पा रही हूं कि बहुत ज़्यादा सोचने के बाद आप कहीं न कहीं यहां से कुछ टाइम के लिए दूर हो जाओगे आप अपने पार्टनर को कोई भी जवाब नहीं देने वाले हो और जवाब दिया तो भी आप यही कहोगे कि मुझे इन सब चीजों के लिए अभी समय चाहिए मुझे अपने करियर पर फोकस करना है मुझे अभ काम कर रहु biggest प्रक्वर रही मुझे प्लपता या कि मुझे यह इसा नहीं मुझे प्रक पर सब्सक्राइब कोई और या कुछ भी ड्यश्जन लेने का वो अपने दिल की बात भी आपसे कहेंगे लेकिन कुछ decision पर आकर ही वो लेंगे क्योंकि यहाँ पर मैं यह भी देख पार हूँ कि वो जो manifest कर रहे हैं भगवान से जो pray कर रहे हैं कि भगवान जो भी होना वो best हो जाए बस अब तो यहाँ पर मैं देख रहे हूँ कि वो मतलब कि भगवान के ओपर भी decision चोड़ देंगे और अपनी तरफ से भी पूरी कोशिश करेंगे उन्होंने universe को भी कह दिया universe जो best हो वो हो जाए बट अपनी कोशिश वो पूरी कर रहे हैं कि आप किसी भी तरह से मान जाओ नया आपके साथ उतावे दिख रहे हैं आपकी लव लाइफ में मुझे कुछ नए नया ऐसा कुछ कर सकते हैं आपके पार्टर जिसे देखकर आप खुश हो जाओ ठीके चलिए देखते हैं और कार्ट सम मकर राशी फ़स्ट फिफ्टीन तक आपके पार्टनर की फिलिंग्स आपके लिए क्या रहने वाली है मकर राशी कर रहे जिस्ट्रेंट काड इस बार उधर आया है आपके आपकी फिलिंग्स आपके पाटनर के लिए क्या होगी उफ उके चले दिखते हैं यहाँ पर stress card को clarify करते हैं यहाँ पर guilt को clarify करते हैं मकर राशी सबसे पहले मैं आप से शुरू करूँगी तो मुझे यहाँ पर दिख रहे हैं कि आपकी energy जो है वो अभी बहुत rude नजर आ रही है अपने partner को लेकर अभी बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं मुझे दिखाना नहीं है कि मेरे मन में क्या चल रहा है आप थोड़ा सा negative हो यहाँ पर हो सकती है मैं cheating नहीं कहूंगी लेकिन आप परिशान हो किसी चीज को लेकर आपको आपके partner की कोई चीज ऐसी पता है या फिर आपको पता है कि future बहुत ज़्यादा peaceful नहीं है इस person के साथ शहिद इसकी वज़े से आप इस तरह के हो रहे हो आप उनसे कोई argument भी नहीं करना चाहरे हो मैं यहाँ देख पार हूँ कि कि आप उनसे कोई argument नहीं करना चाहते हो आप सिर्फ अपना future देख रहे हो कि भाई मैं अपनी सोचो बागी मुझे अभी कुछ नहीं सोचना कभी-कभी ऐसा होता है कोई इंसान बहुत ज़्यादा सच्चा सजजन इंसान होता है वो directly मूपे कह देता भाई मुझे तुम्हाय साथ यह problem है लेकि नहीं आप ऐसे नहीं हो आप बहुत चाला को मकर आशी आप बहुत ही तरीके से उन्हें जवाब देने वाले हो प्यार से जवाब देने वाले हो कि नहीं अब भी नहीं कोई मुझे ऐसा लग रहे है कोई अच्छा गेम भी आप प्लान कर सकते हो अपने पार्टनर को लेकर क्योंकि आप बहुत ओवर थिंकिंग करने वाले हो इन 15 दिनों में तो कोई अच्छा गेम प्लान करोगे अगर आपके पार्टनर आपको डेट पी पुलाएगे तो कहीं न कहीं हो मतलब की आपकी पार्टनर को मुझे ऐसा लग रहे है कि थोड़ा सा यहां पर परिशानी हो रहे है कि यह परसन मुझे चीquito कर सकता है person मुझे दो परसन मुझे दोख दे सकता है यह परसन एक तो कहीं न कहीं पूरी कोशिश Si invece और आने वाले है में देख पारी हूँ इन 15 दिनों में वो अपनी heart desires पूरी तरह से completely आपकी तरफ शो करने वाले हैं आपको बताने वाले हैं और आपको समझाने भी वाले हैं कि मैं तुमाई लिए सब कुछ करने को तयार हूँ मतलब आपको हर तरह से समझाएंगे जो मैं देख पा रही हूँ चलिए और काट सम लेते हैं थोड़ें यहां पर फर्स्टू 15 फैब आप दोनों की लव लाइफ कैसी रहने वाली है दिटावर देखे टावर ही यहां रहा है यहां पर टैंपरेंस ओके टावर के साथ आपरेंस है डिस्टेंस है ओके ओफो थर पार्टी एंड़ एंपरेंस ओके ठीक है ठीक है कुछ लोगों के लिए मुझे इसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए क्योंकि यह जंडर लिडिंग है तो उनके लिए कोई नया रिष्टा करते हैं उनके शादी भी हो सकती है जिससे कि उनके पार्टन का दिल पूरी तरह से टूट जाए ठीक है कुछ लोगों के लिए क्योंकि यह जनरल रेडिंग है और कुछ लोगों के लिए जो कि मझे दिख रहा है कि दर टावर यहाँ पर तो टावर में यह नहीं होंगी बह आपको टाइम चाहिए और आप अटोमेटिकली डिस्टेंस में आने की कोशिश करोगे आपके पार्टनर को आप बहुत ही अच्छे से इमोशनल प्यार से हर तरह से आप समझा कर और इस रिष्टे को यहीं स्टॉप करने की कोशिश करोगे इन पंदरा दिनों में जैसा कि म आपके माइन में एक्चुली टावर है आपके माइन में एक्चुली ए रिष्टा खताम हो चुका है बट आप बस शो नहीं कर रहे हो आप उनका दिल नहीं दुखाना चाहरे हो किसी तरह से तो मैं यहां पर देख पार हूँ कि आप डबल थी की ट्रिपल थी की एनरजी है आपको त्रिपल थी बी नजर आ सकता है वीडियो देखते वक्त या फिर जब भी आप इस बारे में सोच रहे हो आपको त्रिपल थी नजर आ सकता है तो मन में ही कहते हैं एक बहुत अच्छा सा गेम प्लान कर लेना एक समसदारी दिखाना किसी तरह से कि आप किसी का दिल कोई भी ऐसे शब्द नहीं बोलोगे जिससे दिल दुखे और उस रिष्टे को भी पकड़के बरकरार रखोंगे ऐसे फ्रेंड भी आप रह सकते हो हमेशां ठीक है कि नेक्स्ट हम देखते हैं मकराशी क्या गाइडन्स है आपके लिए मकराशी के लिए क्या गाइडन्स है उनकी लव लाइफ के लिए रेनीवल बहुत अच्छा काड़ आया है बहुत पॉजिटिव काड़ है तो ठीक है सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ रेनीवल से ही क्योंकि बहुत ही पॉजिटिव क्यों झायल खा रहे है कि कोईवी चीज एकर तकलीफ कि रहे है तो उसके लिए मैयुस हो कर बैठ virus की जांए उसकी शुरूआथे की जाए उसके फीजाए होते हैं तो यहां पर यह का जा रहा है कि खुद के लिए भी अगर आप खुशी डून लेते हो अगर आप अपनी life को perfect समझने लगते हो अपनी life की हर चीज को perfection देना चाते हो तो पता है तो भी है वो एक नए शुरुवात है ठीक है अगर आपका nature ऐसा है कि आप बहुत जल्दी किसी किसे अपने दिल की बात नहीं करते हैं आप अपने में ही रहते हो तो कहते हैं ना कुछ ऐसे लोग हमाई जिंदगी में होने चाहिए एक तो at least एक परसंट ऐसा होना चाहिए जिंदगी में जिससे आप दिल खोल कर सारी बात कर सको हो सकता है उससे आपको सही guidance मिल जाए हो सकता है वो आपको सही रस्ता दिखा दे हो सकता है कभी वो आपको संभाल ले तो वो परसं लाइफ में आने के लिए अपने दिल की बात कहनी बहुत जरूरी होती है तो अगर आप बहुत ज़्यादा चुप रहते हैं अगर आप बहुत ज़्यादा mysterious टाइप के परसं है कि कोई आपको समझ नहीं सकता कोई आपको पढ़ नहीं सकता तो कोशिश करें कि एक नई शुरुआत करें और अपने आपको थोड़ा सा लोगों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करें थोड़ा social life में भी जा सकते हो आप थोड़ा अपने close friends से मिल सकते हो अपने दिल की बात शेयर कर सकते हो अगर आप नहीं शेयर करना चाते तो किसी third person की guidance भी आप ले सकत हो जिससे कि आपको सही रस्ता मिले जो आपके लिए अभी बहुत जरूरी है हो सकता है आप चीजों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हो लेकिन पूरी तरह से ठीक नहीं हो पा रही है तो यहाँ पर किसी सही person की guidance की आपको जरुत है जो आपको समझा सके कि negativity क्या है life में आपक बढ़ पाओगे ठीक है लास्ट में हम देखते हैं मकर आशी आपके पार्टनर के messages आपके लिए क्या है फर्स टू फिफ्टीन फैप के बीच में आपके पार्टनर आप से क्या दिल की बात करने वाले हैं flirting energy, okay, engagement मैंने का ना वो तो दिल खोल कर बैटे वे, वो तो आप से share भी कर रहे हैं कि भाई, life में सब को सेट है तुम बोलो बस क्या करना है तो आपके partner आप से इन 15 दिनों में flirt कर सकते हैं, वो आप से romantic बाते कर सकते हैं, वो share कर सकते हैं कि उनके मन में आपके लिए कैसी feelings हैं वो आपको convince करने की कोशिश कर सकते हैं कि देखो मैं ही वो हूँ, सही person जो तुम्हारी life में हूँ, perfect person हूँ और तुम्हें उसके साथ commitment में आना चाहिए, engagement card कहता है कि वो आपको propose कर सकते हैं engagement के लिए यहां पर co-dependency card यह भी कह रहा है कि कहीं न कहीं आपके partner कहना चाहते हैं कि मुझे तुम्हारी इतनी आदत है जो कि मेरी life पे effect कर रही है मैं किसी और से connect ही नहीं हो सकती या नहीं हो सकता life में कभी भी, so वो अपना प्यार पूरी तरह से आपको दिखाने की कोशिश कर रहा है hopefully आपको उनके message समझाए होंगे और आपको यह भी समझाए होगा कि आगे आपको क्या करना चाहिए इस रिष्टे में ठीके तो मकराश यह थी आपकी reading आने वाले 15 दिन के लिए reading पसंद आईए तो वीडियो को like, share, subscribe करना ना भूले Thank you so much